नमस्कार, मैं हूं मनीष। इस वक्त मैं छत्तीसगढ़ के SONHAT विकासखंड में हूं और हमारे साथ इस वक्त विधायक GULAB कमरो जी हैं। क्या लगता है गुलाब खिलेगा इस बार?
निश्चित रूप से महामाया माता जी के आशीर्वाद से अभी माता जी को हमने प्रणाम किया है। पाँच साल छत्तीसगढ़ में CONGRESS की सरकार रही है और मैंने पाँच साल लगातार कोरोना संकट के बाद भी भरतपुर विकासखंड में, चाहे आपके SONHAT का हो चाहे मनेन्द्रगढ़ का, विकास की गंगा वही है, चाहे वो धार्मिक क्षेत्र में हो चाहे सामाजिक क्षेत्र में हो, चाहे सरकार की इक्यावन योजना है, चाहे नया जिला बनाने का हो, मेडिकल कॉलेज का हो, चाहे देवगुड़ी का हो, चाहे हमारे जाति प्रमाण पत्र का, वन अधिकार पट्टे का, लगातार हमने विकास की गंगा बही है। उन विकास को लेकर हम लोग एक एक पोलिंग बूथ में जा रहे हैं, जन जन के बीच जा रहे हैं, हमारे लोग जा रहे हैं, हमारे साथी सहयोगी ब्लॉक की टीम जा रही है, हमारी सारी टीम जा रही है। हम विकास को लेकर गांव-गांव तक जा रहे हैं और बता रहे हैं और लोगों को भरोसा है, भूपेश है तो भरोसा है, स्लोगन है, वो धरातल में आज देखने को मिल रहा है।
सीधे टक्कर BJP के रेणुका सिंह से है। रेणुका सिंह केंद्र की राजनीति में सक्रिय रही हैं, अब सीधे कोरिया जिले के भरतपुर पहुंच गई हैं। क्या लगता है कितना चुनौती मानते हैं आप?
देखिए, मैं चुनौती इसलिए नहीं मानता, कोई भी हो भाजपा का कैंडिडेट रहता तभी जो वर्तमान में अगर है तो भाजपा का प्रत्याशी CONGRESS का प्रत्याशी है, कोई भी रहे उससे मुझे किसी प्रकार का कोई फर्क नहीं पड़ता। मैं अपनी सरकार की योजनाओं को लेकर जन जन तक जा रहा हूँ। आज जो यहाँ के यहाँ की बेटी की बात करें कि मैं यहाँ की बेटी हूँ, तो कोरोना संकट था तो जिस समय लोग पूरा देश संकट में थे, देश की केंद्रीय मंत्री है, यहाँ भी एक आध पैसे का काम करना था, एक आध लाख रुपए का काम करना था, कभी भी इस विधानसभा का न ध्यान दी न कभी आना जाना रहा है। तो इसलिए यहाँ की जनता को पूरा मालूम है कि हमें किसका फ़ायदा है, किससे नुकसान है, किसका समर्थन करना चाहिए, कौन हमारा दुख सुख का साथी है। पूरा जनता का जनादेश सत्रह तारीख को मिलेगा और आने वाले तीन तारीख को उसका परिणाम भी होगा।
लगातार यहाँ रेणुका सिंह के जो बयान आ रहे हैं कि वो कोरिया की बेटी है, सरगुजा में हालांकि वो रही हैं तो सरगुजा की कभी बेटी हो जाती हैं, कभी कोरिया की, उसके पीछे वो तर्क देती हैं कि यहाँ वो बनास नदी में कभी स्नान किए हैं, उनके पिताजी यहाँ पर नौकरी करते थे, तो कभी सरगुजा में बेटी हो जाना, फिर कोरिया में हो जाना। और आप जो कह रहे हैं, क्या लगता है मतलब इस तरह की रणनीति लोगों में इस तरह की बातें करके कितना असर डाल सकती हैं?
देखिए, भाजपा का कथनी और करनी में अंतर है। भाजपा यानी झूठ बोलो, आपके खाते में पंद्रह लाख रुपए आएगा, आपके खा-, दो करोड़ लोगों को नौकरी मिलेगा, काले धन वापस आएगा, जर्सी गाय मिलेगा, फिर हम बेरोजगारी भत्ता देंगे। तो इनका काम है झूठ बोलना। तो कभी भी ये कहीं भी मैके बता सकते हैं, जैसे चाहे इनके देश के नेता हों चाहे प्रदेश के नेता हों, इनका आदतन झूठ हो गया है। कभी भी जाति धर्म भी अपना बदल लेते हैं। इसलिए हमको, मैं इतना उम्र का हो गया, मैं कभी नहीं जाना कि यहाँ पर मैके हैं, इसलिए कहाँ पर नहीं है। हाँ, पर निश्चित रूप से पूरे क्षेत्र की जनता जानती है कि उनका मैके बचरा पोड़ी में है। वो जाके वहाँ उनके परिवार के लोग आप जान सकते हैं, समझ सकते हैं कि बचरा पोड़ी में भी उनकी क्या स्थिति है।
लगातार आप पर आरोप लगाए जा रहे हैं, आक्रामक हैं मैडम कहीं ना कहीं, एक एफआईआर भी शायद उनके खिलाफ हुआ है, आचार संहिता के उल्लंघन का मामला लगातार आ रहा है, आप पर भी कई आरोप लगाए, राशन कार्ड को लेकर आप पे आरोप लगाया गया था।
देखिए, मैं कभी भी व्यक्तिगत, मैं राजनीतिक से हटकर पारिवारिक या व्यक्तिगत में टिप्पणा टिप्पणी मैं नहीं करता। अब मेरा कभी भी उठा के देख लीजिए पृष्ठभूमि, कभी भी हम हम इस प्रकार की बातें नहीं करते। पर उनको मैं बताना चाहूँगा, पहले किसी का आरोप लगाने से पहले खुद भी उनको झांक के देखना चाहिए कि आप प्रेम नगर में चले जाइए, उनका भी परिवार है, उनके नाम से भी राशन कार्ड था, विरोध के बाद उनका हटाया हटाया गया है। तो कहीं भी इस प्रकार के मैं व्यक्तिगत नहीं बातें करना चाहूँगा। इतना ही नहीं, अगर जानना है तो उनके मैके चले जाएं, उनके माता पिता का, उनके बहन का क्या स्थिति, क्या परिवार है, इसलिए मैं व्यक्तिगत में नहीं जाना चाहूँगा। पर पहले किसी के ऊपर आरोप लगाने से पहले अपने गिरबान में झांक के देखना चाहिए। देखिए, निश्चित रूप से धार्मिक आस्था छत्तीसगढ़ में CONGRESS की सरकार बनने के बाद से हमारी संस्कृति, हमारी कला और धार्मिक स्थलों को बढ़ाया है। भगवान राम का आगमन यहीं पर हमारे वनवास के दौरान हरचौका में हुआ था। तो इन ऐसे जगह जो रामगमन पथ के नाम से माननीय मुख्यमंत्री जी ने पर्यटन के रूप में विकसित किया है। इतना ही नहीं, हमने कई मंदिरों का जीर्णोद्धार कराया है। आपके साढ़े चार सौ से ज़्यादा हमारे दुर्गा पंडाल बनवाए हुए हैं। फिर आपके यहाँ पर देवगुड़ी का निर्माण हुआ है। और लगातार जब मैं छोटा था, छठवीं पढ़ता था, तब से मैं शिव जी की आराधना कर रहा हूँ और मैं दीक्षा भी लिया हूँ। तो लगातार सवेरे चालीस मिनट का हमारा पूजा का ध्यान का रहता है। तो हमने धार्मिक आस्था को भी आगे बढ़ाया है और माँ भगवती की कृपा से, और मैं भक्ति भाव में डूबा रहता हूँ, तो इसलिए कहीं नहीं माता जी का आशीर्वाद है, माता जी के प्रेम से इस प्रकार की हमारी कृपा बनी हुई है। आज उन्हीं की कृपा से मैं यहाँ तक पहुँचा हूँ। इसलिए धार्मिक क्षेत्र में भी लगातार मैं कोशिश कर रहा हूँ कि हमारा क्षेत्र धार्मिक क्षेत्र में भी, सामाजिक क्षेत्र में भी आगे बढ़ सके।
अगर मौका मिला तो ऐसा कौन सा काम रह गया है जो लगता है कि अगले पाँच साल में करना चाहिए?
देखिए, अभी बहुत सारी हमारे जो हमारे नेता हैं, राहुल जी, प्रियंका जी, माननीय भूपेश बघेल जी, टी एस बाबा साहब, माननीय महंत जी ने बहुत सारी घोषणा किया है। पर आने वाले समय में मेरा जिस तरह से मेरा शिक्षा और स्वास्थ्य में ज़्यादा जोर है कि यहाँ के अगर नौजवान को अच्छा शिक्षा मिलेगा, शिक्षा से ऐसा होता है उसका भविष्य बदल सकता है, इसलिए शिक्षा और स्वास्थ्य में मेरा ज़्यादा जोर है। एक बड़ी सड़क थी, सड़क की भी स्वीकृति हो गई है। आने वाले दिन में एक हमारी बड़ी सड़क है आपका वड़गांव कला से जो ढिवली का रोड है उसको जोड़ेंगे, कठोतिया से लेकर हरचौका तक उस रोड का चौड़ीकरण होगा, तो बड़े हो जाएगा, तो कनेक्टिविटी बढ़ेगी, तो निश्चित रूप से हमारे दोनों पूरे विधानसभा एक साथ जुड़ेगा। तो आने वाले दिन में इसका और ज़्यादा से ज़्यादा इस भरतपुर विधानसभा का विकास की गंगा बहेगी।
देखिए, पिछले पाँच सालों में अ, सभी क्षेत्र में काम हुए हैं, चाहे वो आप शिक्षा के क्षेत्र में ले लीजिए, स्वास्थ्य के क्षेत्र में ले लीजिए, सड़क के क्षेत्र में ले लीजिए, धार्मिक आस्थाओं के क्षेत्र में ले लीजिए या सामाजिक सामाजिकता के क्षेत्र में ले लीजिए। सड़क के बारे में आप देखिए, सुंदरपुर पटेलपारा में पक्की सड़क बन चुकी है। आपके सोनारी बसवाही से लेकर के केसगवा तक का रोड जो बना है वो आज़ादी के बाद पहली बार रोड बना है। सुंदरपुर के अलावा आपका विक्रमपुर से कर्री होते हुए पोड़ी और रजौली से खोडरी होते हुए बदरा तक का जो रोड है वो पहली बार बनाया गया है। इससे पहले वहाँ पर सड़क नहीं थी। आज आनंदपुर से लेकर के गोनी तक, जो कि SONHAT विकासखंड का अंतिम क्षेत्र है और मध्य प्रदेश की सीमा पर लगा हुआ है, वहाँ तक भी पूरी गाड़ी जाना जा रही है। वनांचल क्षेत्रों में जो है घाट कटिंग का काम, नदी नालों पर पुल का काम, आपके हसदो नदी के छंगुरा में जो हसदो नदी है वो पाँच सात सालों से पुल टूटा हुआ था, उस पर तीन करोड़ के नए पुल की स्वीकृति हुई है, जो काम भी चालू है। आपके देवती डांड में चार करोड़ की लागत से पुल की स्वीकृति मिली है, काम चालू है। और किशोरी से कचोहर मार्ग पर दो पुल पड़ते हैं, आठ करोड़ की लागत से बन रहा है, उसका भी काम चालू हो गया है। तो ये बड़े काम हैं। इसके अलावा आपका स्वामी आत्मानंद विद्यालय संचालित है हमारे SONHAT विकासखंड में, हिंदी मीडियम अलग और अंग्रेजी मीडियम अलग। सभी समाजों को भवन देने का काम किया गया है, चाहे वो राजवाड़े समाज हो, उनको तीन स्थानों पर तीस लाख की लागत से भवन दिया गया है। चेरवा समाज को, गोंड समाज को, साहू समाज को, आपके ब्राह्मण समाज को और पंडो समाज को भी भवन देने का काम किया गया है। इसके अलावा देखेंगे पिछले पाँच साल में इससे पहले भारतीय जनता पार्टी की सरकार रही और हमारे ज़िले से खुद खेल मंत्री रहे हैं, लेकिन इसके बाद भी एक भी नया स्टेडियम हमारे क्षेत्र में नहीं बन पाया। जबकि विधायक गुलाब कमरो जी के प्रयासों से आज SONHAT विकासखंड में ही पाँच पाँच स्टेडियम सैंक्शन है, जिनका काम चालू है और एक आध महीने में बन करके तैयार भी हो जाएगा, जिसके बाद खेल गतिविधियाँ बहुत अच्छे तरीके से संचालित हो सकेंगी।